Hello friends, welcome back to my channel. तो आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो है मोमोज़ की। तो मोमोज़ बनाने के लिए मैंने ली है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को मैंने अच्छी तरह से धोकर रख लिया है। साथ ही में मैंने ली है एक शिमला मिर्च, जिसको कि मैंने धोकर और बीच में से बीज निकाल दिए हैं। और ली है गाजर। गाजर को भी मैंने छील दिया है, अच्छी तरह से धो दिया है। और लिया है प्याज। प्याज का छिलका उतार कर इसको भी ले लिया है। मैंने चॉपर की हेल्प से बंद गोभी को अच्छी तरह से चॉप कर लिया है। आप चाहो तो कद्दूकस भी कर सकते हो, मैं आपको कद्दूकस करके भी बताऊंगी। और इसको दो या तीन बार ऐसे चॉपर को चलाने से ये बिल्कुल बारीक हो जाता है। तो अगर हम कद्दूकस से भी करते हैं तो कद्दूकस से भी इतना ही बारीक हो जाता है। तो हम लोग ज़्यादा मेहनत ना करते हुए इसको चॉपर में ही कर लेंगे। आप चाहो तो कद्दूकस कर सकते हो। तो हम इसी तरह से सारी बंद गोभी को कद्दूकस कर लेंगे या चॉप कर लेंगे। तो चलिए इसी तरह से हमने कद्दूकस करके देखा तो ये भी चॉपर की तरह उतना ही बारीक कद्दूकस हुआ है। तो हमने क्या करना है, जितनी भी बंद गोभी हमने कद्दूकस की है या चॉप की है उसका पानी हम बिल्कुल ड्राई कर लेंगे। देखिए कितना सारा पानी निकला है। इसी तरह हमने गाजर को भी हमने कद्दूकस कर लिया है और इसका भी पानी निकाल देंगे। सब्जियों का पानी निकालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब हम मोमोज़ बनाते हैं तो जो उसकी फीलिंग होती है मोमोज़ की वो थोड़ी ड्राई होनी ज़रूरी है। तो चलिए पत्ता गोभी और गाजर को हमने कद्दूकस कर लिया है, यानी कि बारीक कर लिया है और इसका पानी भी निकाल दिया है, बिल्कुल ड्राई हो चुकी हैं। उसके बाद हम ले लेंगे कैप्सिकम। कैप्सिकम के हम बिल्कुल बारीक बारीक पीस काट लेंगे। कैप्सिकम को भी हमने बहुत ही बारीक काटना है और इसको एक प्लेट में हम निकालते जाएंगे। तो इसके बाद आ जाती है बारी प्याज की। तो प्याज को भी बिल्कुल बारीक काटना है, जैसे हम तड़के का प्याज काटते हैं वैसे ही बारीक काट लेना है। प्याज हमें इतना बारीक चाहिए और इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। कद्दूकस की हुई गाजर और पत्ता गोभी हमने ले ली है, धनिया लिया है, बारीक कटा हुआ प्याज बारीक कटा हुआ, कैप्सिकम बारीक कटी हुई, लहसुन बारीक कटा हुआ, साथ ही में मैंने लिया है विनेगर और लिया है सोया सॉस। तो चलिए एक बड़े से बाउल में या एक परात में आप मैदा डाल लीजिए, मैदा जितना आपको मोमोज़ बनाने हैं उस हिसाब से। और साथ ही में इसमें डाल देंगे नमक और थोड़े गर्म पानी से हम इसको गूंध लेंगे। आटा हमने ना ही ज़्यादा सख्त गूंदना है और ना ही ज़्यादा नरम गूंदना है। और इसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे या एक फ्राई पैन ले लेंगे, उसमें डाल देंगे तेल और तेल में हम बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। इनको ब्राउन होने देंगे, पहले लहसुन को ब्राउन होने देंगे और फिर प्याज को, क्योंकि दोनों एक साथ जल्दी ब्राउन नहीं होते हैं। उसके बाद प्याज और जब ये ज़्यादा ब्राउन नहीं करने, प्याज और जब लहसुन ब्राउन हो जाए तो इसके अंदर डाल देंगे कटी हुई गाजर और साथ ही में डाल देंगे पत्ता गोभी। तो ये दोनों सब्जियां हम पहले थोड़ी सी देर पका लेंगे जिससे कि ये जल्दी पक जाएं, क्योंकि गाजर और पत्ता गोभी थोड़ा सा टाइम लेती हैं।
जब पत्ता गोभी और गाजर थोड़े से पक जाएँ तो इसके अंदर डाल देंगे हम शिमला मिर्च और शिमला मिर्च को भी थोड़ी देर पका लेंगे। सब्जी को थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें डाल देंगे काली मिर्च पाउडर, साथ ही में डाल देंगे नमक और इसको अच्छी तरह से फ्राई होने देंगे। अब जैसे ही सब्जियां फ्राई हो जाएंगी तो इसमें डाल देंगे हम विनेगर, थोड़ा सा विनेगर डालेंगे और थोड़ा सा ही सोया सॉस डाल देंगे। सोया सॉस और विनेगर डालने के बाद इसको थोड़ी सी देर पकाएंगे और जो मोमोज़ की चटनी होती है उसको भी एक चम्मच डाल देंगे और उससे क्योंकि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही में डाल दिया हमने धनिया। इसके बाद इसमें एक और चीज़ ऐड करेंगे, वो है पनीर। तो पनीर मैंने घर पे ही निकाल दिया था और पनीर भी इसके अंदर डाल देंगे। पनीर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो तीन मिनट के लिए इसको पकने देंगे और जो स्टफिंग है मोमोज़ की वो बनकर रेडी हो गई है। तो स्टफिंग इसकी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी थी। इसके बाद मोमोज़ को बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में पानी डाल दिया, उसको गर्म होने देंगे अच्छी तरह से और उसके ऊपर एक जाली रख दी है जिससे कि स्टीम बने। और जो आटा है हमने अच्छी तरह से फिर से इसको गूंद लेना है और इसको बहुत ही सॉफ्ट कर देना है। तो ये सॉफ्ट हो चुका है और इसके बाद हम ले लेंगे एक पेड़ा और पेड़े को लेकर हम उसको अच्छी तरह से बेल देंगे। तो मैंने शेल्फ पे ही साफ़ कर दी है शेल्फ को और उसके ऊपर रखा है सूखा मैदा और उसके ऊपर हम बेल देंगे पतली, एक बहुत ही पतली, जैसे रोटी बनाते हैं वैसे ही इसको बहुत ही पतला बेल लेंगे। बेलने के बाद हम इस एक कटोरी की हेल्प से इसको कट कर लेंगे। एक गोल छोटी सी रोटी की तरह बन जाएगी। तो इसके अंदर हम एक चम्मच जो मोमोज़ की स्टफिंग है वो डाल देंगे और इस तरह से मोमोज़ को रेडी कर लेंगे। इसी तरह से हमने सारे मोमोज़ को तैयार कर लेना है। तो इसी तरह से हमने सारे मोमोज़ तैयार कर लिए हैं और स्टीम भी हमारी बन चुकी है। इसके ऊपर जो परात है छेद वाली, उसके ऊपर हमने थोड़ा सा तेल डाला है ताकि चिपके ना, और इसके बाद इसको ढक कर हम पकने के लिए रख देंगे। तो चलिए मोमोज स्टीम में अच्छी तरह से पक गए हैं। देखिए ये ट्रांसपेरेंट हो गए हैं, इसका मतलब मोमोज़ जो हैं बनकर रेडी हो चुके हैं। इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसके साथ ही ले लेंगे हम मोमोज़ वाली चटनी, आप मेयोनीज़ रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, घर पर ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट हम मोमोज़ बना सकते हैं, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जब तक के लिए बाय बाय।